नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे ANGULAR MILLING Operation के बारे में और ANGULAR MILLING CUTTER के बारे में। ANGULAR MILLING OPERATION milling operation का एक टाइप है और HORIZONTAL MILLING OPERATION के अंतर्गत आता है। HORIZONTAL MILLING OPERATION को दो तरीके से कर सकते हैं, डाउन मिलिंग और UP MILLING. डाउन मिलिंग जिसे हम क्लाइंब मिलिंग के नाम से जानते हैं, जिसमें मिलिंग कटर की जो रोटेशनल डायरेक्शन होती है वो उसी सेम डायरेक्शन में होता है जिस डायरेक्शन में हम वर्क पीस को फीड करते हैं। जबकि जो UP MILLING जिसे हम कन्वेंशनल मिलिंग के नाम से जानते हैं, जिसमें मिलिंग कटर की जो रोटेशनल डायरेक्शन होती है वह वर्क पीस की जो फीडिंग डायरेक्शन होती है उसके बिल्कुल अपोजिट होती है। और ANGULAR MILLING OPERATION को हम HORIZONTAL MILLING MACHINE पर इसको हम परफॉर्म करते हैं। इसको परफॉर्म करने का मेन पर्पज होता है जब हमें वर्क पीस के ऊपर फ्लैट सरफेस बनाना है जो मिलिंग कटर के एक्सिस के रिस्पेक्ट में किसी एंगल पर होता है, और इसको करने के लिए हम एंगल मिलिंग कटर का इस्तेमाल करते हैं जिसे हम अर्बर पर माउंट करते हैं। ये जो HORIZONTAL MILLING MACHINE है, ये जो इसका वर्टिकल कॉलम है, इसके यहाँ पर ये एक स्पिंडल लगा है और ऊपर ये ओवर हैंगिंग आर्म है। स्पिंडल के साथ अर्बर को अटैच किया जाता है। जब स्पिंडल रोटेट करता है तो अर्बर भी इसमें रोटेट करता है और अर्बर सपोर्ट जो ओवर हैंगिंग आर्म के साथ लगा है वो अर्बर को सपोर्ट करता है। अब इसमें देखें यहाँ डायग्राम पर ये वर्क पीस है और यहाँ पर जो मिलिंग कटर इस्तेमाल किया गया है एंगल मिलिंग कटर, यह डबल एंगल मिलिंग कटर है, क्योंकि जो एंगल मिलिंग कटर है ये दो टाइप का होता है, सिंगल एंगल मिलिंग कटर और डबल एंगल मिलिंग कटर। और ये जो एंगल मिलिंग कटर होता है इस पे शार्प एंगुलर टीथ इस पर बने होते हैं जो इसके एक्सिस के ना तो पैरेलल होते हैं और ना ही ये नॉर्मल होते हैं। जब सिलेक्शन की जाती है कि इस ऑपरेशन को करते समय हमें किस मिलिंग कटर का इस्तेमाल करना है वो डिपेंड करता है। अगर हमें सिंगल सरफेस की मशीनिंग करनी है, मिलिंग करनी है, तो हम सिंगल एंगल मिलिंग कटर का इस्तेमाल करते हैं। और जब हमें दो म्यूचुअली इंक्लाइंड सरफेस को साइमल्टेनियसली एक ही समय में उनको हमें मिलिंग करनी है तब हम डबल एंगल मिलिंग कटर का इस्तेमाल करते हैं। और इस टाइप की जो ANGULAR MILLING OPERATION है इसको हम तब करते हैं जब हमें वर्क पीस पर वी ग्रूव्स बनाने हों, नोचेस बनानी हो, डवटेल स्लोट बनाने हों, या फिर कह सकते हैं मिलिंग कटर, ड्रिल्स या रीमर पर हमें फ्लूट्स बनाने हों, तब इस टाइप के ऑपरेशन का हम प्रयोग करते हैं। अब बात करते हैं कि जो मिलिंग कटर इसमें हम इस्तेमाल करते हैं वो कौन-कौन से हैं। जैसा हमने बात की कि एंगल मिलिंग कटर दो टाइप का होता है, सिंगल एंगल मिलिंग कटर और डबल एंगल मिलिंग कटर। तो जैसा कि आपको डायग्राम में नजर आ रहा है कि जो सिंगल एंगल मिलिंग कटर है ये आप देख पा रहे हैं, तो इसमें क्या है कि इसमें हमारे पास एक ही एंगुलर फेस होता है, दूसरा इसमें साइड होती है। तो इसमें जो टीथ हैं, जो एंगुलर टीथ हैं, अगर हम बात करें वो सिर्फ एंगुलर फेस पर होते हैं।
और दोनों तरफ साइड पे भी हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो वी शेप है, एग्जैक्ट वी शेप हमें नहीं मिलती और इस केस में जो इंक्लूडेड जो एंगल रहता है वो 45 डिग्री या 60 डिग्री के बीच, 60 डिग्री रहता है। और जो डबल एंगल मिलिंग कटर है जिसमें दो एंगुलर फेस होते हैं जिसको हम एक साथ ज्वाइन करते हैं और ज्वाइन करने के बाद हमें वी टीथ शेप मिलती है। और इसमें जो इंक्लूडेड एंगल 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री, और ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि जो इसमें दोनों फेसेस पर जो एंगल हैं वो इक्वल हों, वो अलग-अलग भी हो सकते हैं। और जो कॉमर्शियली जो मिलिंग कटर हमें अवेलेबल हैं, अगर हम बात करें उनका जो इंक्लूडेड एंगल है वो 55 डिग्री हो सकता है, 60 डिग्री, 65 डिग्री, 70 डिग्री, 75 डिग्री, 80 डिग्री, 90 डिग्री और 100 डिग्री भी हो सकता है। तो ये इंक्लूडेड एंगल हैं जो हमें मार्केट में अवेलेबल हैं, जो एंगल मिलिंग कटर हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया एंगल, ANGULAR MILLING OPERATION के बारे में, जो मिलिंग ऑपरेशन का एक टाइप है और HORIZONTAL MILLING OPERATION के अंतर्गत आता है। और इसे हम जैसा बात की कि कैसे किस पर्पज़ के लिए इसे यूज़ करते हैं, कौन-कौन से मिलिंग कटर इसमें हम यूज़ करते हैं, वो आपके साथ डिस्कस किए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।